Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। सो, आज की जो हमारी न्यू वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे introduction to useofthedigitaltechnologies A I and I C T in botany. तो ये आपका botany पेपर वन का लास्ट यूनिट है, यूनिट एट। तो इसे आज वन शॉट में हम क्लियर करेंगे। एक ही यूनिट में हम पूरी तरीके से इस पूरी यूनिट को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। बहुत ही छोटी यूनिट है, मैं बता नहीं सकती हूँ, हो सकता है बीस मिनट में भी ये ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो बहुत छोटी यूनिट है। टेबल ऑफ कंटेंट देख लेते हैं क्या क्या पढ़ना है। बहुत कुछ नहीं पढ़ना है इसमें। आपको एजुकेशनल सॉफ्टवेयर जैसे कि I N F L I B N E T के बारे में पढ़ना है, N I C N E T के बारे में पढ़ना है, B R N E T के बारे में पढ़ना है। उसके अलावा आपको इंटरनेट के बारे में पढ़ना है कि कैसे वो हमारे लिए एक नॉलेज रिपॉजिटरी है, जिसमें आप Google Scholar and Science Direct के बारे में पढ़ोगे। फिर आपको resource management and weather forecasting के बारे में पढ़ना है, एंड ICT एप्लीकेशंस का, ICT को जानना है, उसके एप्लीकेशन को केवल से केवल क्रॉप एंड हॉर्टिकल्चर के एरिया में जानना है, ठीक है। इनके जो एम सी क्यूज़ हैं वो मैंने ऑलरेडी आप देखोगे चैनल पे तो अपलोड कर दिया है, तो उन एम सी क्यूज़ को यहाँ पढ़ने के बाद जाना और सॉल्व कर लेना, ठीक है। The first topic is your educational software. Are you ready? नहीं, कैसे रेडी हो? पहले पहले तुरंत पहले वीडियो को लाइक करो, चलो लाइक करो पहले, ठीक है। और अपने जूनियर्स के पास आपको शेयर करना है, और अगर चैनल पर न्यू है तो पहले तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसके बाद रेडी हो जाइएगा पढ़ने के लिए। चलिए, कर दिया लाइक, किया, सोच क्या रहे हो भाई, कर लो, लाइक कर लो, शेयर कर लो, ठीक है, और सब्सक्राइब कर लो। अब चलो बढ़ते हैं और इसे हलवा क्लियर करते हैं। आज मैंने I don't know, मुझे गिनती भी नहीं याद है आज मैंने कितनी वीडियोस अपलोड की हैं आप लोगों के लिए, तो उस मेहनत का थोड़ा सा रिस्पेक्ट कर लो भाई, मैंने बहुत वीडियो आज अपलोड की आप लोग के लिए। Okay, the first educational software is I N F L I B N E T, that is informational, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क। इसको इस्टेब्लिश किया गया था 1996 में। ये एक नेटवर्क है जिसे specially Indian universities, colleges and other institute के लिए बनाया गया है, जो कि हायर एजुकेशंस में काम आता है। Like in colleges and universities is a higher education, तो वहाँ पर ये काम आता है और स्पेशली ये इंडियन स्टूडेंट्स के लिए बनाया गया है। 1996 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। ये प्रोवाइड करता है आपको range of information technology based services, resources and इसमें आपको काफ़ी सारे ई जर्नल्स, स्कॉलर्स के डेटाबेस और इंटर्न लाइब्रेरी लोन फैसिलिटीज़ आपको इसमें देखने को मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद N I C N E T के बारे में मैं बात करूँ तो ये है national informatics centre network. N I C N E T एक ऑपरेशनल, ऑपरेशनल है जो कि 1987 के दौरान इस्टेब्लिश हुई थी। ये नेशन वर्ल्ड वाइड है, एरिया नेटवर्क है, मतलब पूरे वर्ल्ड वाइड फैला हुआ है ये। ये मैनेज किया जाता है एन आई सी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के द्वारा जो हमारे इंडिया में है। ये सर्व करता है प्राइमरी इंफ्रास्ट्रक्चर गवर्नमेंट कम्युनिकेशन के लिए। ये इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है जिससे कि बहुत सारी गवर्नमेंट एजेंसीज एंड डिपार्टमेंट जो है वो जुड़ी हुई हैं। ठीक है, बहुत छोटे छोटे चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा नहीं इसके बारे में आपको पढ़ना है। बी आर एन ई टी जो है ये ब्रॉडबैंड रिसर्च नेटवर्क है। आपसे ना इसके वो पूछे जाएंगे जो फुल फॉर्म है, तो उसे आप याद रखिएगा। बी आर एन ई टी जो ब्रॉडबैंड रिसर्च नेटवर्क है, ये भी एक रिसर्च एंड एजुकेशनल नेटवर्क है जो आपको high speed internet connectivity provide करता है एकेडमिक एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट वाले जितने भी स्टूडेंट हैं हमारे इंडिया में उनके लिए। इससे इट वॉज इस्टेब्लिश, किसके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था, तो department of electronics and informatics technology D E I T Y के द्वारा इसे इस्टेब्लिश किया गया था। और क्यों किया गया था, to promote research and development activities in the country. तो बी आर एन ई टी क्या है, B R N E T एक रिसर्च एंड एजुकेशनल नेटवर्क है जो प्रोवाइड करता है हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी हमारे बच्चों को जो एकेडमिक एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं हमारे इंडिया में। और इसका इस्टेब्लिशमेंट किया है डाइटी ने, ठीक है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है, ये पूछा जा सकता है आपसे किसने इस्टेब्लिश किया है और ये क्या करवा, मतलब क्यों इसे इस्टेब्लिश किया गया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ के लिए कि उसे और ज़्यादा इनकरेज कर दिया जाए हमारी कंट्री में। तो ये तीन आपके एजुकेशनल सॉफ्टवेयर हैं। उसी के साथ गूगल स्कॉलर एक अलग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। एक मिनट, अगर मैं इस स्लाइड से बढ़ करके कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स आपको बताऊं, ठीक है, तो जो हमारा इंफॉर्मेशनल एंड लाइब्रेरी नेटवर्क है, देखो इसे नोट करना, स्लाइड में नहीं है बट मैं आपको बता रही हूँ। जो हमारा इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क है, ठीक है, इसे इस्टेब्लिश कई जगह पर आप 1996 देखोगे, कई जगह पर आप 1991 देखोगे। तो ये वाले सिस्टम पे मत जाना, ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जा सकता है किस नाइन्टीज़ वाला आपसे पूछा जा सकता है ऐसे कि कब इस्टेब्लिश हुआ था, और आपको 1900 ऐसे करके लिखा हुआ मिल सकता है, ठीक है। ये एक इन्फॉर्मेशन देनी थी। सेकेंड कि इसका हेडक्वार्टर आपसे पूछा जा सकता है कि कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर है गांधीनगर गुजरात में, ठीक है, गांधीनगर गुजरात में हमारे इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क जो है उसका हेडक्वार्टर है। अब ये मैंने बताया है कि क्यों क्यों काम, काम इसका आता है, तो अगर मैं सिंपल भाषा में बोलूँ तो ये मॉडर्नाइजिंग यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज जो है उसमें ये क्रूशियल रोल प्ले, प्ले करती है, ठीक है। तो आपको मैंने हेडक्वार्टर बता दिया और जो सन है उसमें थोड़ा सा मैंने आपको बताया कि का, जो कैल जैसे नंबर होता है ना वो हर जगह अलग अलग दिया होता है, कहीं कहीं 1991 दिया होगा, कहीं कहीं 1996 दिया होगा, तो नंबर पे ज़्यादा आप ना ही जाएँ तो ठीक है, ठीक है। जैसे मैं N I C N E T की बात करूँ तो यहाँ 1987 लिखा हुआ है, बट ये आपका मतलब 1976 भी कहीं कहीं लिखा हुआ है, तो इस नंबर पे आप ना ही जाएं तो ठीक है, मुझे बस आपसे यही बोलना था, ठीक है। N I C N E T जो है, जो कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर नेटवर्क है, ये nation wide I C T infrastructure setup है, ठीक है। और एन आई सी ई, इसके बारे में एक और मुझे स्टेटमेंट बतानी है कि N I C N E T जो है इसे backbone for the delivery of e government services कहा जाता है। नोट कर लीजिएगा, backbone for the delivery of e government services कहा जाता है इसे, तो इस चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, और तो कुछ ज़्यादा मुझे आपको नहीं बताना था। अगर मैं बात करूँ गूगल स्कॉलर्स की, तो गूगल स्कॉलर्स क्या है, बहुत क्वेश्चन पूछे गए थे गूगल स्कॉलर्स से, ठीक है, मैंने देखा था। गूगल स्कॉलर्स एक फ्री सर्च इंजन है, ठीक है, सर्च इंजन है। स्पेशली इसको डिज़ाइन किया गया है एकेडमिक लिटरेचर, देखो एजुकेशनल है तो हर चीज़ एकेडमिक लेवल की होगी, है ना। तो एकेडमिक जो लिटरेचर्स हैं, जैसे कि पीयर रिव्यूड आर्टिकल है, ये पूछा जाता है, ठीक है, ये पूछा जाता है कि पीयर रिव्यूड आर्टिकल किस में मिलेगा, तो गूगल स्कॉलर पे, ठीक है। तो पीयर रिव्यूड आर्टिकल्स, कुछ बुक्स, कॉन्फ्रेंस प्रोसेसिंग, ये सब कुछ आपको गूगल स्कॉलर पे मिलता है। ये ग्रेट स्टार्टिंग पॉइंट है रिसर्चर्स के लिए, क्योंकि यहाँ पर कॉम्प्रहेंसिव चीज़ें मिलती हैं, एकदम सटीक सही चीज़ें मिलती हैं और आप इजीली इसे यूज़ कर सकते हो। ये सबसे पहले मैं बताऊं तो ये फ्रीली एसेसिबल होता है, ठीक है। आ, इसके लिए गूगल स्कॉलर के लिए एक और लाइन पूछी गई थी, फ्रीली एसेसिबल, ठीक है, freely accessible web search engine कौन सा है, वेब सर्च इंजन कौन सा है, तो गूगल स्कॉलर है, ठीक है। इसको लॉन्च किया गया था गूगल के द्वारा, launch by Google in November, और फिर अगर मैं सन की बात करूं तो 2004 कहीं कहीं अलग अलग लिखा होगा, ठीक है। इसे बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, लाइक रिसर्चर्स जो होते हैं, जो एकेडमिक में होते हैं, प्रोफेसर्स वगैरह, स्टूडेंट्स जो हैं वो आराम से इसे यूज़ करते हैं क्योंकि ये फ्रीली एसेसिबल है, मतलब फ्री में आप इसका यूज़ कर सकते हो। उसके अलावा साइंस डायरेक्ट, साइंस डायरेक्ट क्या है, एक सब्सक्रिप्शनल बेस्ड है, मतलब कि अब आपको यहाँ पे पैसा देना होगा, ठीक है, आपको यहाँ पे पैसा देना होगा। तो सब्सक्रिप्शनल बेस्ड प्लेटफॉर्म है, offering a vast collection of scientific, technical and medical journals and book chapters for reputable publication from reputable publishers like Elsevier. तो जो हमारा साइंस डायरेक्ट है, ये भी एक फुल टेक्स्ट साइंटिफिक डेटाबेस एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप, मतलब मैं बताऊँ तो बुक्स चैप्टर्स की बात करूँ तो आप 2500 पीयर रिव्यूड जर्नल से लेकर के 39,000 बुक्स आप पढ़ सकते हो इस साइंस डायरेक्ट पे। इसे ऑपरेट किया जाता है एल्सेवियर के द्वारा, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा रेप्यूटेबल लाइक जो ऑथर्स होते हैं उनके द्वारा जो बुक्स लिखी गई है वो आपको यहाँ पर पढ़ने को मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आपको वाइड रेंज ऑफ सब्जेक्ट देखने को मिलता है, जैसे फिजिकल साइंस हो गया, लाइफ साइंस हो गया, हेल्थ साइंस हो गया, इंजीनियरिंग हो गई, सोशल साइंस हो गया, ह्यूमैनिटीज़ हो गई। ये सब कुछ आप यहाँ पर जा करके पढ़ सकते हो। इन डेप्थ कवरेज आपको इस प्लेटफॉर्म पे मिलेगी, लेकिन आपको पैसा देना होगा, सब्सक्रिप्शन बेस्ड होगा ये, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि साइंस डायरेक्ट को कौन ऑपरेट कर रहा है, तो एल्स, एल्सेवियर आप नाम याद रखिएगा, ठीक है। और ये full text scientific database offering journal articles and books ये ऑफर करता है, ठीक है। तो फुल टेक्स्ट साइंटिफिक डेटाबेस है। तो ये काफ़ी बार पूछा जाता है। मान लीजिए मैं आपसे पूछूं कि साइंस डायरेक्ट जो है वो आपको किस तरीके से एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा है, क्या वीडियो लेक्चर में दे रहा है, क्या ऑडियो लेक्चर में दे रहा है, फुल टेक्स्ट में दे रहा है, कैसे दे रहा है, तो वहाँ पे ऑप्शन इस तरीके से आए होते हैं, तो इसे याद रखिएगा। तो फुल टेक्स्ट जो है वो याद रखिए कि जो हमारा साइंस डायरेक्ट है वो फुल टेक्स्ट में देता है इन्फॉर्मेशन। अब हम बात करेंगे इंटरनेट की कि कैसे जो इंटरनेट है वो हमारे लिए यूज़फुल है। इंटरनेट जो है ये पावरफुल टूल है हमारे रिसोर्स मैनेजमेंट के लिए काफ़ी सारे सेक्टर्स में, like data collection and monitoring के लिए इंटरनेट का यूज़ होता है। इंटरनेट फैसिलिटेट करता है collection and real time monitoring of resource data. Sensor network and internet of things IoT devices जो हैं वो डेटा को ट्रांसमिट करती हैं इन्वायरमेंटल कंडीशंस में, रिसोर्स लेवल पर और equipment performance, enabling information, informed management decision, ठीक है। तो यहाँ इंटरनेट का आपसे केवल से केवल बड़ाई की जाएगी, ठीक है। आपको बताया जाएगा भाई आप डेटा कलेक्शन मॉनिटर कर सकते हो, आप किसी भी रिसोर्स का ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हो, आप इन डेप्थ वहाँ पे जा कर के क्या कर सकते हो, इंटरनेट के द्वारा उसकी नॉलेज ले सकते हो, ठीक है। आप वास्ट अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज का एनालिसिस कर सकते हो सोफेस्टिकेटेड सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करके। तो by using internet data analysis बहुत अच्छे से हो जाती है। कोलैबोरेशन एंड शेयरिंग नॉलेज के लिए इंटरनेट बहुत ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जितने भी हैं, जैसे आप यूट्यूब ही ले लो, ठीक है। तो यहाँ मैं बैठ के आपको पढ़ा रही हूँ, तो आपके साथ मैं नॉलेज शेयर कर रही हूँ, है ना। कोलैबोरेशन नॉलेज शेयरिंग भी है जो हमारे इंसानों के बीच, ह्यूमंस के बीच में है। लाइक भाई जानवर तो नहीं पढ़ते हैं ना, I hope नहीं पढ़ते हैं। तो जो भी है हमारे जितने भी इंसान हैं उनके बीच में जो भी नॉलेज शेयरिंग है, कोलैबोरेशन है, वो हमारे इंटरनेट के द्वारा बेटर कोऑर्डिनेटेड वे में किया जा सकता है और बेस्ट प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट किया जा सकता है।
ठीक है। पब्लिक अवेयरनेस एंड एजुकेशन भी हमें इंटरनेट के द्वारा मिलती है। The internet can be valuable tool for raising public awareness. Like अभी मैं बात कर लूँ तो कोई भी चीज़ अगर कोई भी घटना घट रही है तो वो हमारे इंटरनेट के द्वारा पूरे सोशल मीडिया पे फैला दी जा रही है। तो पब्लिक अवेयरनेस हो रही है कि अच्छा भाई अगर इसने ये गलती की है तो मुझे ये गलती नहीं करनी है, है ना। तो पब्लिक अवेयरनेस है। और एजुकेशन की मैं क्या ही बात करूँ, एजुकेशनल रिसोर्सेज बहुत सारे ऑनलाइन कैंपेन हैं जो एम्पावर कर रहे हैं किसी भी एक इंडिविजुअल को। Like free of cost education आपको मिल रही है, आप केवल अपना रिचार्ज करवाइए, रिचार्ज में आप बात करिए, एसएमएस भी है एंड इंटरनेट के द्वारा पढ़ाई भी है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट है। ठीक है, बहुत सारे चैनल्स हैं भाई जो फ्री ऑफ कॉस्ट आज भी दे रहे हैं, बहुत सारे तो पेड भी हैं, लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट भी आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है, जैसा मेरा चैनल। ओके <laughs> तो इसी बात पे सब्सक्राइब कर दो। तो मैं फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन दे रही हूँ, तो वो किस तरीके से दे रही हूँ, इंटरनेट की वजह से दे रही हूँ, है ना। तो जो हमारा इंटरनेट है वो हमारे एजुकेशन को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बना रहा है आज के जनरेशन में। जिस बच्चे के पास कुछ भी नहीं है, कोई सुख सुविधा नहीं है, वो भी बाय यूजिंग द इंटरनेट वो एक बड़ा सा आईएएस, एक आईपीएस, एक डॉक्टर बन जा रहा है। वो प्रिपरेशन कर ले रहा है नीट, आईआईटी, जेई, या फिर आप बीएससी पढ़ रहे हो मेरे से, तो by using the internet. Okay, तो इंटरनेट जो है वो एक रिवॉल्यूशनलाइज्ड एजुकेशन उसने बनाया है, जो आपने कभी नहीं सोचा था उस तरीके से इंटरनेट ने एजुकेशन को बना करके रख दिया है। क्या क्या प्रोवाइड किया है भाई, vast amount of information provide किया है, रिसोर्सेज, टूल्स आपको प्रोवाइड किया है। ये आपको अलाउ करता है कि आप डिस्टेंस लर्निंग करो, आप इंटरैक्टिव लेसन्स पढ़ो, आप रिसर्च अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढो, आप कोलैबोरेट करो डिफरेंट स्टूडेंट्स के साथ, आप डिफरेंट एजुकेटर्स के साथ ग्लोबली कनेक्ट करो। ऑनलाइन कोर्सेज जो आपको दिए जाते हैं एजुकेशनल वेबसाइट्स पर, वहाँ से लेकर के हर एक एजेस, बुढ़ापा, जो बूढ़े इंसान है अगर उन्हें भी अगर भागवत गीता पढ़नी हो ना, इंटरनेट पे जाइए आपको मिल जाएगी। अगर एक छोटे बच्चे को ए बी सी डी पढ़नी हो ना, तो वो अगर जाए तो उसे मिल जाएगा। तो भाई एक छोटे बच्चे के एज के इंटरेस्ट और उसकी लाइक होती है ना, उसके लिए जो एजुकेशन है वहाँ से स्टार्ट होकर के एक बुढ़ापे वाली जो एज है वहाँ तक आने पर जो इंटरेस्ट एंड पढ़ने का मन है, जो बुक किताब है, वो सब कुछ हमारे इंटरनेट ने हमें प्रोवाइड किया है। तो internet is that much important. And इस ये जो स्टेटमेंट थी इंटरनेट की, ठीक है, कि भाई हमारे एक, एक बहुत अच्छी स्टेटमेंट थी, रिपॉजिटरी करके कुछ एक स्टेटमेंट थी आपके सिलेबस में, ठीक है, मेरे दिमाग से उतर रहा है, नॉलेज रिपॉजिटरी, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट अभी प्रूफ हो गई, internet as a knowledge repository जो है ये आपका प्रूफ हो गया। एंड इसी में आप गूगल स्कॉलर वगैरह एंड चीज़ें पढ़ते हो, लेकिन मैंने अलग से इंटरनेट की चीज़ें आपको बताई है। Now let's talk about the most popular topic, that is ICT.
भाई ICT बहुत पॉपुलर हो गया है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। चलिए समझते हैं ICT के बारे में। ICT का फुल फॉर्म है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। ये एक रैपिडली ट्रांसफॉर्मिंग एक एग्री, एक minute, are rapidly transforming the, हाँ मैंने यहाँ पर एग्रीकल्चर के लिए सब कुछ नोट्स बनाए हैं, but let's talk about the ICT first कि क्या है ICT, तब आपको समझ में आएगा। मुझे लगता है कि आपको नहीं पता होगा तो मैं जीरो से स्टार्ट करती हूँ। अभी केवल सुनो, छोड़ दो कुछ लिखना देखना। ICT जो है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इसका फुल फॉर्म है। ये टिपिकली कवर करती है एक रेंज ऑफ टॉपिक्स को जिसमें आप टेक्नोलॉजीज, कम्युनिकेशन, डिजिटल लिटरेसी के बारे में पढ़ते हो। अगर मैं बात करूँ बेसिक्स ऑफ ICT की, तो इसमें कंप्यूटर आता है कि कंप्यूटर से इंट्रोडक्शन करो, हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, ये सब समझो। फिर डिजिटल कम्युनिकेशंस की बात करूँ तो email, instant messaging, social media, digital etiquette, ये सब कुछ आता है। इंटरनेट में मैं बात करूँ तो browsing, search engine, web safety, online research, ये सब आता है। प्रोडक्टिविटी टूल में अगर मैं ICT में बात करूँ तो word processing, spreadsheet, presentation software, collaboration platform, ये सब आता है। मल्टीमीडिया में बात करूँ तो graphics, audio, video editing, digital media creation, ये सब आता है। अब मैं आपको जो बोल रही हूँ यहाँ पर इसका नोट सेंड करूँगी टेलीग्राम पे ICT के बारे में, क्योंकि यहाँ जो मैं बोल रही हूँ वो मैंने अपनी कॉपी पे लिखा हुआ है, बट मैं उसको टेक्स्ट फॉर्म में आपको टेलीग्राम पे सेंड कर दूँगी, क्योंकि उससे एमसीक्यू जो है वो पूछे जाते हैं और जिसे मन करेगा वो सब्जेक्टिव में इंक्लूड कर सकता है। अगर मैं बात करूँ साइबर सिक्योरिटी में तो threat protection measures, data privacy, online safety, ये सब आता है। इंफॉर्मेशन सिस्टम में बात करूँ तो database information management and data analysis. Emergency technologies की बात करूँ तो cloud computing, artificial intelligence, internet of thing that is IoT and virtual reality, ये सब हमारे ICT में आते हैं। एथिकल एंड लीगल इशूज़ में बात करूँ तो copyright, plagiarism, digital right, ethical use of technologies आता है। और अगर एजुकेशन में बात करूँ तो integration of technologies in teaching and learning, e learning platforms and digital pedagogy, ये सब कुछ हमारे ICT में इंक्लूडेड है। ठीक है, अब मैं बात करूंगी ICT के एप्लीकेशन को हॉर्टिकल्चर में एंड क्रॉप में। ठीक है, हॉर्टिकल्चर लाइक हॉर्टिकल्चर नहीं, हॉर्टी, हॉ क्या ही है हॉर्टी, हॉर्टी आर तो वहाँ पे आ, वही हो जा रहा है ना, एब्सेंस हो जा रहा है, तो हॉर्टिकल्चर। <laughs> ठीक है, अच्छा हॉर्टिकल्चर तो सुन के अभी हंसी आ रही होगी तुम्हें, अच्छा दीदी हॉर्टिकल्चर ये वो, हॉर्टिकल्चर क्या होता है बताना जरा, क्या होता है हॉर्टिकल्चर? हॉर्टिकल्चर जो है एक साइंस है, एक आर्ट है आपके fruit, vegetable, flowers, ornamental flower जो प्लांट्स हैं, ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं, उनकी कल्टीवेशन का। क्या है? Science and art of cultivating fruit, vegetable, flowers and ornamental plant. ठीक है, अच्छा अगर चलिए मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ। I know आपके पेपर हैं बट स्टिल मैं आपसे क्वेश्चन एक पूछती हूँ क्योंकि मुझे मन कर रहा है। What is pomology?
Tell me. Pomology के अंदर आप क्या पढ़ते हो? जैसे मैंने बताया कि हॉर्टिकल्चर में आप फ्लावर्स, वेजिटेबल्स, फ्रूट जितने भी कल्टीवेट हो रहे हैं, ऑर्नामेंटल प्लांट्स, इनके बारे में पढ़ते हो, उसकी साइंस एंड आर्ट है। पोमोलॉजी क्या है? What is pomology, मुझे बताना, ठीक है। उसके अलावा भी मैं बहुत चीज़ें पूछ सकती हूँ। चलिए एक और पूछती हूँ, ऑलेरी कल्चर, ऑलेरी कल्चर ये क्या है? ये दो टर्म मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा अगर आपके पास बहुत थोड़ा सा वक्त हो, बहुत बहुत थोड़ा सा, मैं क्या बोलती हूँ मुझे खुद नहीं पता रहता, ठीक है। ICT जो है उसने रैपिडली काफ़ी तेज़ी से एग्रीकल्चरल लैंडस्केप को ट्रांसफॉर्म किया है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा wide range of applications provide करता है। मैंने ऊपर काफ़ी सारे एप्लीकेशंस बताए हैं आपको, वो सब प्रोवाइड करता है, जिससे डिफरेंट क्रॉप एंड हॉर्टिकल्चर में हमें क्या मिलता है, हम हमारे लिए वो लाभदायक है, हमें उसका बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। सबसे पहला लाभ ये है कि हमें प्रिसाइजन एग्रीकल्चर पता चल जाता है। By using sensor, drones and data analysis हमें पता चल जाता है कि कौन सा एरिया हमारे एग्रीकल्चर के लिए प्रिसाइजली काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर मैं इस एरिया में बहुत अच्छे से कल्टीवेशन करता हूँ तो मुझे पैसे ही पैसे मिलेंगे, क्योंकि यहाँ की जो सॉइल है उसकी फर्टिलिटी बहुत अच्छी है, ठीक है। मैंने डायलॉग बोल दिया, <laughs> ओके। तो I don't know क्या मैंने किया अभी, बट सच बता रही हूँ, प्रिसाइजन एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थिंग है। मैं उस जगह पर जाके क्रॉप लगाऊँ जहाँ जहाँ की सॉइल बिल्कुल ख़राब है और मैं दस साल तक वेट कर रही हूँ कि भाई मेरा क्रॉप क्यों नहीं हो रहा है, तो मैं बेवकूफ़ हुई ना, है ना। तो प्रिसाइजन एग्रीकल्चर बहुत ज़रूरी है। प्रिसाइजन एग्रीकल्चर के लिए ICT आपको सेंसर प्रोवाइड कर देता है, ड्रोनर, डेटा एनालिटिक्स टूल, ये सब प्रोवाइड करता है, जिससे आपको सब कुछ पता चल जाएगा एक एरिया का कि वहाँ का सॉइल मॉइस्चर कैसा है, वहाँ का न्यूट्रिएंट लेवल कैसा है, पेस्ट इन्फेस्टेशन क्या है वहाँ का, ठीक है, वहाँ पर इरिगेशन अच्छे से हो पाएगा या नहीं, फर्टिलाइजर्स हम यूज़ करेंगे तो रन ऑफ नहीं होगा, पेस्टिसाइड, ये सब कुछ आपको पता चल जाता है by using the ICT application. तो ज़्यादा अच्छे से अगर आपकी एग्रीकल्चर होगी तो ज़्यादा क्रॉप बिल्ड होगा, ज़्यादा पैसा होगा और आप ज़्यादा खुश हो जाओगे, है ना। तो ये चीज़ है प्रिसाइजन एग्रीकल्चर में हेल्प करता है। उसके बाद सेकेंड है क्रॉप मैनेजमेंट को इम्प्रूव कराता है, ठीक है। ICT जो है वो हेल्प करता है in informed decision making for various crop management practices. जो फार्मर्स होते हैं can access real time weather data, ठीक है, काफ़ी अच्छे से क्रॉप को मैनेज कर सकते हैं। ICT बोलता है भाई भाई फार्मर साहब तुम घर बैठो, घर पे मोबाइल दे रहे हैं, उससे वेदर चेक करो, उस हिसाब से अपने क्रॉप को बचाओ, ठीक है। तो घर बैठे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मोबाइल ऐप का यूज़ करके हम बेस्ट से बेस्ट प्रैक्टिसेस कर सकते हैं अपने क्रॉप को मैनेज करने के लिए। फिर डिसीज एंड पेस्ट मैनेज जो मैनेजमेंट है, जो कंट्रोल है, उसके लिए ICT काफ़ी सारे एप्लीकेशन जैसे कि इमेज रिकॉग्नाइजेशन। पता है क्या होता है इमेज रिकॉग्नाइजेशन चीज़ में? मान लीजिए ये एक लीफ है, ठीक है, और ये लीफ पे रस्ट हुआ है, ठीक है, वेट, मान लीजिए ऐसे करके रस्ट हो गया। तो सोचो ICT आपको क्या बोल रहा है कि ICT आप, आपको एक ऐप दे रहा है, तुम भाई जाओ फार्मर साहब, आप जाइए, आप ना इसका, आपके पास फ़ोन है, एंड्रॉयड फ़ोन, कोई भी फ़ोन है, उससे आप इसकी एक फ़ोटो क्लिक करिए, ठीक है। आपने इसकी फ़ोटो क्लिक की, आपके सामने इमेज आ जाएगी, अच्छा ये जो लीफ है ना इसको ये बीमारी हुई है, ठीक है, इसको मोजैक हुआ है, इसको मोजैक की बीमारी हो गई, ठीक है, किसके द्वारा हुआ है वो भी सब बता देगा। तो सोचो मुझे अगर बीमारी पता चल गई, मुझे ये पता चल गया कि पॉजिटिव एजेंट क्या कौन है, तो मैं तुरंत दौड़ के जाऊंगी, दवा खरीद के लाऊंगी और तुरंत मैं अपने प्लांट्स पे छिड़क दूंगी और मेरा प्लांट फिर से खुश हो जाएगा, क्योंकि गए हमारे जो पेस्ट हैं वो पानी में, है ना, वो तो मर जाएंगे। तो सोचो ये कितना अच्छा चीज़ है। लेकिन अगर मैं घूम रही हूँ, मेरे पास मोबाइल नहीं है, मेरे पास कोई ऐप नहीं है, और मैं ऐसे ही घूम रही हूँ अपने क्रॉप के बीच में और मैं देख रही हूँ हर एक पत्ते को और मुझे समझ में आ, आ रहा है कि अच्छा ये मोजैक जैसा क्या तो बना हुआ है, अच्छा कोई बात नहीं, हो सकता है कोई पैटर्न हो, ठीक है, और ऐसे करके मैंने छोड़ दिया उसे, हाँ, और छोड़ दिया और फिर पता चला कि पूरी मेरी क्रॉप ही ख़राब हो गई, वो पूरे पेस्ट जो है वो पूरे क्रॉप पे फैल गए, तो मेरा तो घाटा, कहाँ मैं बहुत पैसे कमाने वाली थी और मैं चली गई एकदम अंदर पाताल लोक में पैसे के मामले में, है ना। तो ग्रीन हाउस गैस, अच्छा हाँ, इसके अलावा green house automation ICT play करता है vital role green house management में। वो आपको वेंटिलेशन जैसे टास्क, इरिगेशन जैसे टास्क वो ऑटोमेटिक करवा देता है, टेम्परेचर कंट्रोल, ये सब कुछ आपको ऑटोमेटिक। आप घर बैठो भाई, क्रॉप लगाओ, सब ऑटोमेटिक होगा, इरिगेशन ऑटोमेटिक कराएंगे, वेंटिलेशन सब ऑटोमेटिक होगा, टेम्परेचर कंट्रोल होगा, आप घर बैठो फार्मर साहब, ठीक है। तो आपको ICT ये चीज़ें भी प्रोवाइड करता है, ठीक है। उसके अलावा पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट भी आपके हॉर्टिकल्चर एंड क्रॉप में यूज़ होते हैं। ICT हेल्प करता है मॉनिटर करने के लिए, जब हार्वेस्टिंग के बाद जो आपके स्टोरेज कंडीशन होगी उसके लिए आपको काफ़ी सारी ICT चीज़ें बताएगा कि ऐसे स्टोर करो, वैसे करो तो ठीक होगा, ठीक है। उसके बाद आप बेटर क्वालिटी जो प्रोडक्ट होंगे उनको इंश्योर कराएगी ICT। तो ये सारी एप्लीकेशन आपके, मैं बस इतना बोल पाऊँगी इसके लिए कि आपकी मेहनत में चार चांद लगा देंगी। आप जो पैसा चालीस से पचास परसेंट कमाते, ICT का यूज़ करके आप अस्सी से नब्बे परसेंट कमा सकते हो by using these application, because ये आपकी मेहनत को थोड़ा ईजी कर दे रही हैं और ये आपकी मेहनत को एक इंश्योरमेंट दे सकती हैं, लाइक इंश्योर कर सकती हैं, इंश्योरमेंट पता नहीं मैं कौन कौन सी इंग्लिश बोलती हूँ, तो इंश्योर कर सकती हैं कि आ, आपकी जो मेहनत है वो वेस्ट ना हो, ठीक है। तो इसीलिए ICT जो है वो काफ़ी ज़्यादा आजकल प्रचलित है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बहुत सारे आपको मैंने इसके एप्लीकेशन वगैरह बताए जब मैं अभी आपको पढ़ा रही थी, है ना। स्टार्टिंग में ही जब मैंने ICT बोला तो मैंने आपको समझाया था, ठीक है।